जैश्री राम को लेकर के जो देशबर में बहस छीड़ी है उस पर बात करने के लिए इस वक्त हमाई साथ महजूद हैं भोपाल की हुजूर विधान सभास से विधायक रामेश्यो शर्मा हिंदुवादी सोच को लेकर सक्रिदी को लेकर कि आप काफी मुखर रहते हैं अभी पश्री मंगाल में इक ताजा मामला आया है जैश्री राम को लेकर के विवाद श्रणा है इस पर क्या कहेंगे इस पर एक ही कहेंगे कि ममता के माबाब पस्ता रहे होंगे कि उसका ममता वेनरजी नाम रखा क्यों ममता तो राम के अंदर थी कोशलया के अंदर थी और ममता का और करुणा का जो शब्द है वखवान राम से उत्पत हुआ है जो मम्ता राम का ब्रोध कर सकती है वो मम्ता हिंदुस्तान के और पस्चिम बंगाल के काम नहीं आ सकती है इसलिए मम्ता राम ब्रोधी भी है और मम्ता राश्ट ब्रोधी भी है मम्ता देश द्रोईयों को पस्चिम बंगाल के आतंकवादियों को हिंदुस्तान में गुसा र नहीं मैं पूछना चाहता हूं सीता राम एचूरी ये बताई है कि तुम्हारे माबाप से पूछा तुमने कि अगर राम हिंसक थे तुम्हारे माबाप ने हिंसक नाम रखा क्यों और 50-55 साल से इस नाम को तुम ढोग के हो रहे हो सीता राम यचुरी राम हिंसक नहीं है गीता हिंसक नहीं है रामाइन हिंसक नहीं है ये हिंसा करने वाली बत्तमीज लोगों का मूतोर जवाब देने वाली कि अगर कोई है तो वो रामाइन है राम तीन दिन तक समुद्र के किनारे प्रासना करते हैं समुद्र नहीं मानता सब समय लो राम तुमको जमीन सोते उड़ते बैठते याद आएगा तुमने राम का अपमान किया है और भारत ये जाके प्रिये नराम वैदेई जितके प्रिये राम नहीं है वो भारत का भी नहीं हो सकता वो भारत के समाज का भी नहीं हो सकता सीता राम यचुरी का भी काला म होगा और राम ब्रोधियों का भी मुखाला होगा आप जब राम का इतना नाम ले रहे हैं संस्किति की बात जब होती है एक सवाल उठ रहा है साध्वी प्रग्रेसिंग ठाकूर पे भी आप प्रटी से प्रत्याशी है बीजेपी की भोपाल जिक्तुवासीट से लेकिन अब सवाल उठ रहा है कि मंदिर मंदिर तो खुब जारी है लेकिन तेजीब की एक जगे है भोपाल मस्जिद में क्यूं नहीं जा रही दरगां पर क्यों नहीं जाते हैं इंदू धर्मे और सनातन सम्मानों को आतंगवादी नहीं कहते हम सबका सम्मान और सबका साथ देने वाले लोग हैं लेकिन मज्जिद जाकर हम ढौंग रचाकर बोट मांगने वाले लोग नहीं हैं तुम खूब कुराने पढ़ो भी लेकिन हमको गीता ग्यान सुनाने दो चंदासे बेर नहीं हमको पर सूरच को वार के चड़ाने दो रामेश शर्मा जिनोंने अपनी राय रखी है खास्तोर से जैश्री राम को लेकर के विवाद छिड़ा हुआ है पश्चे मंगाल में और जो भूपाल में आकर के सीता राम ये चुरी ने कहा था उस पर बड़ा हमला किया है रामेश शर् सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना बिलकुल मत धूलिएगा